जय हिंद, वंदे मातरम। साथियों, अगर आप भी उन भारत के वीर सैनिकों को दिल से सपोर्ट करते हैं जो बॉर्डर पर रहकर देश की रक्षा करते हैं, तो सबसे पहले उनके लिए इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप सभी का जो अग्निवीर का जो रिजल्ट आया है, इसके फिजिकल कब से शुरू होने जा रहे हैं और यहाँ पर जो है फिजिकल कितने दिन चलेंगे, कितने बच्चे बुलाए जाएंगे, एक बैच में कितने दोस्तों बच्चे रनिंग करने वाले हैं और एक ARO पर कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। जी दोस्तों, विद प्रूफ यहाँ पर बात करने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे यहाँ पर कि कब से आप सभी के फिजिकल शुरू हो रहे हैं, उसके बारे में बात करेंगे, एडमिट कार्ड के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं आर्मी अग्निवीर भर्ती के लिए 17 अप्रैल से 26 अप्रैल 2023 तक हुए कॉमन एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। जो उम्मीदवार पास हुए हैं वो इंडियन आर्मी की वेबसाइट www.joinindianarmy.nic.in से जुड़ें, सी रिजल्ट क्लिक करें, अपना नंबर चेक करें। ये तो आप सभी ने चेक कर लिया होगा। अब यहाँ आपको बता दें कि पास उम्मीदवारों को फिजिकल टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड की रजिस्टर ईमेल आईडी पर भेजा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के जो एडमिट कार्ड हैं वो आप सभी के दोस्तों ईमेल आईडी पर भेजे जाएंगे। यहाँ पर ये साफ साफ बताया गया है, ठीक है। जिनका फिजिकल टेस्ट 3 जुलाई से 12 जुलाई तक सेना भर्ती कार्यालय में हिसार कैंट ग्राउंड में होना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ बता दें कि आप सभी के जो फिजिकल है वो भाई साहब जून में ही शुरू हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, 16 जून से फिजिकल शुरू है, लेकिन अलग अलग ARO पर अलग अलग डेट आप सभी को दी गई है। जैसे यहाँ पर दोस्तों हिसार का ही ARO, Hisar की बात कर लें तो हिसार में जो है आपका 3 जुलाई से 12 जुलाई तक फिजिकल चलने वाला है। अब बात ये करेंगे कि एक सेंटर पर कितने बच्चे बुलाए जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप सभी को बता दूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 16 जून से आप सभी के जो है अग्निवीर की भर्ती शुरू हो रही है। ये न्यूज़ आप सभी को पहले मिल गई होगी। एक सेंटर पर कितने बच्चे बुलाए जाएंगे उसके बारे में बात करेंगे। लगभग दोस्तों आप सभी को बता दूं, एक सेंटर पे जो है 7 से 8 हज़ार युवा दोस्तों भाग लेने वाले हैं, ठीक है, पूरे रैली के अंदर। और हर दिन दोस्तों करीब दोस्तों 750 से 800 युवा इस स्तर पर पहुंचेंगे। तो आप सभी खुद समझ सकते हैं कि जितने युवा दोस्तों पहुंच रहे हैं एक दिन के अंदर। और इस बार दोस्तों जो फिजिकल है थोड़ा सा, मैं ये नहीं बोलूँगा कि आसान रहेगा, लेकिन ये जरूर बोल सकता हूँ कि हाँ पिछले के मुकाबले थोड़ा आसान रह सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बहुत सारे बच्चे ये समझ बैठे हैं कि फिजिकल बहुत ही ज़्यादा आसान रहेगा, क्योंकि इसकी जो कट ऑफ है बहुत ही ज़्यादा कम लगी है। कट ऑफ में उसका नंबर नहीं आया है जो बिल्कुल भी पढ़ के नहीं गया है। कट ऑफ में I think सभी का नंबर है, लेकिन जो बिल्कुल नहीं पढ़ा है उसका नंबर नहीं है, क्योंकि अभी ये इसके नंबर फिजिकल में भी आपको मिलने वाले हैं। इसलिए दोस्तों ये कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा कम पे लगा दी गई है। अब आप सभी को बता दूं कि भर्ती रैली जो होने वाली है वो दोस्तों ये यहाँ पर 16 जून से शुरू होगी। हर जगह ऐसा नहीं है कि एक ही दिन शुरू होगी, अलग अलग सेंटरों पर अलग अलग दिन भी दोस्तों आपको देखने को मिल सकती है। आप सभी को बता दूं कि आप सभी को क्या क्या डॉक्यूमेंट ले जाने पड़ेंगे। तो डॉक्यूमेंट आप सभी को जो आपके ई एडमिट कार्ड आपकी जीमेल पे सेंड किए जाएंगे, वहीं पर वो डॉक्यूमेंट आपको बता देगा, वहीं से आप अपने सारे डॉक्यूमेंट लेकर जा सकते हैं। क्योंकि अभी फ़िलहाल कोई डॉक्यूमेंट को लेकर बात नहीं की गई है। आप सभी के जो डॉक्यूमेंट है वो एडमिट कार्ड के नीचे जो होता है उसमें लिखे होते हैं कि आपको क्या क्या ले जाना है, क्या क्या घर से सारी चीज़ें पैक करके ले जानी है और क्या क्या डॉक्यूमेंट है, सारी चीज़ें उसमें लिखी होती हैं। और एक बात और मैं आप सभी को बता दूँ, जितने भी साथी ये पूछ रहे थे हमसे कि सर सेकेंड लिस्ट कब तक आएगी, सेकेंड लिस्ट का बता दीजिए, तो सेकेंड लिस्ट का कोई भी चांस हमें नहीं लगता है कि सेकेंड लिस्ट आए फिलहाल दोस्तों, क्योंकि अभी इतने सारे बच्चे जो पास हो गए हैं इस वैकेंसी को लेकर, जब तक आप सभी का फिजिकल कंप्लीट नहीं हो जाता तब तक सेकंड लिस्ट के बारे में कोई भी बात नहीं कर सकते हैं, क्योंकि सेकंड लिस्ट तभी आएगी जब दोस्तों कैंडिडेट कम हो जाए, ठीक है। और कैंडिडेट मुझे नहीं लगता कि कम हो जाए, क्योंकि जिस हिसाब से कैंडिडेट पास किए गए उस हिसाब से सेकंड लिस्ट का आने का कोई भी चांस नहीं बनता है। तो आप हमारे चैनल पर जुड़े रहें, जैसे ही दोस्तों कोई अपडेट आता है एडमिट कार्ड को लेकर आपको सबसे पहले दोस्तों सूचित कर दिया जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।